स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। और हम पढ़ने जा रहे हैं अपना next topic that is reproduction through spores. सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि स्पोर्स क्या है। ठीक है, ये बीज की तरह ही है, हिंदी में स्पोर्स को बोलते हैं बीजाणु। ठीक है, जो कि काफ़ी सारे पौधों को जन्म दे सकते हैं, जैसे कि बीज नए पौधों को जन्म दे सकते हैं, ऐसे ही बीजाणु यानी कि स्पोर्स भी पौधों को जन्म दे सकते हैं। तो थोड़ा डिटेल के अंदर हम सभी लाइनों को समझेंगे one by one. Some plants such as ferns and the mosses do not bear flowers. कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनके फ्लावर्स यानी कि फूल नहीं होते। वो कौन-कौन से हैं? जैसे कि फर्न्स हो गए और मोजिज हो गए। फर्न्स क्या है? फर्न्स लंबी पतली पत्तियों वाले पौधे हैं। ठीक है, फर्न्स क्या है बताओ? फर्न्स क्या है?
लंबी पतली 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 पत्तियों वाले पौधे हैं जिनके फूल नहीं होते।
वेरी गुड, ठीक है, तो ये फर्न्स हैं। ऐसे ही मोजिज, मोजिज क्या है? मोजिज भी हरे सॉफ्ट पौधे होते हैं जो कि कहाँ पाए जाते हैं? नमीदार चट्टानों पे, वृक्ष पे पाए जाते हैं। ठीक है, ऐसे ही आपको ध्यान रखना है कि मोजिज भी हरे सॉफ्ट पौधे होते हैं जो कि वृक्षों पे या कि चट्टानों पे और ज़्यादातर नमी वाली जगह पे पाए जाते हैं, जैसे कि काई हो गए और शैवाल। ठीक है, ये मोजीज हैं। ठीक है, नेक्स्ट। अच्छा, अब they are called non flowering plants, यानी कि जो फर्न्स हैं और जो मोजीज हैं इनको हम क्या कहेंगे? नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स, यानी कि जिन पौधों के फूल नहीं होते उनको हम क्या कहेंगे?
प्लांट्स के फल नहीं होते। Non flowering plants
very good, ठीक है। और जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो they can not produce seeds, उनसे बीज उत्पन्न नहीं किया जा सकते।
seeds नहीं हो
ठीक है, क्योंकि जो फ्लावरिंग सीड्स हैं उनसे बीज उत्पन्न किए जा सकते हैं, जो नॉन फ्लावरिंग सीड्स हैं, ठीक है, उनसे हम क्या प्रोड्यूस करते हैं? स्पोर्स, यानी कि बीजाणु, ठीक है।
Spores बीजाणु।
तो instead they produce spores on the lower side of their leaves. अब ये जो बीजाणु है ये कैसे और कहाँ पे पैदा होते हैं? तो ये हमारे पास में जो फर्न है या फिर मोजिज हैं उनके जो पत्ते होते हैं, ये यहाँ पे फिगर दिखाई दे रही है आप लोगों को। ये जो पत्ते, इनके जो फर्न्स के या फिर मोजिज के जो पत्ते होते हैं, इनके बैक साइड में, पीछे की साइड में, ठीक है, स्पोर प्रोड्यूस होते हैं। समझ में आया?
हम्म।
जैसे ये आपके पास में फर्न है और ये इसका पत्ता है और ये उस पत्ते की पीछे की इमेज है। यहाँ पे आपको, ठीक है, स्पोर्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, लोअर साइड, नीचे की साइड में, यानी कि जो पत्ता है उसके नीचे, ठीक है।
नीचे की साइड में।
फिर क्या होगा आगे देखते हैं हम। वेहन जब these spores become mature, जब ये स्पोर्स पक करके तैयार हो जाते हैं, ठीक है, पूरी तरह से पक जाते हैं, फिर क्या होगा आगे, they fall off on fall off to the ground, ये जमीन पर गिर जाते हैं, ठीक है, पकने के बाद में, एंड और क्या होगा, ग्रो इनटू स्मॉल प्लांट्स, और छोटे-छोटे पौधों के रूप में बढ़ना शुरू हो जाते हैं, ठीक है।
छोटे छोटे पौधे बन जा बढ़ना शुरू करो।
अब आगे a single mushroom capsule, single mushroom capsule, mushroom को मशरूम भी बोलते हैं और इसको कुकरमूता भी बोलते हैं। ऐसे एक छतरी टाइप में टोपी सी दिखाई देती है ना, ठीक है, सफ़ेद सफ़ेद कलर की, उसी को बोलते हैं हम मशरूम, कुकरमूता, ठीक है। अकेला मशरूम अपने पूरे जीवन काल में प्रोड्यूस कर सकता है कितने, 16 बिलियन स्पोर्स, ठीक है, in its brief life span. अपने पूरे जीवन काल में 16 बिलियन स्पोर्स को क्या कर सकता है, प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है।
प्रोड्यूस कर सकता है।
तो अब आप सोच सकते हैं कि कितने ज़्यादा स्पोर्स बीजाणु एक सिंगल मशरूम कैप्सूल जो है अपने जीवन काल में प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है। तो ये थे हमारे पास में ऐसे नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स जिनसे हमें बीज नहीं मिलते, उनसे क्या मिलते हैं, स्पोर्स, और इन्हीं स्पोर्स से रिप्रोडक्शन यानी कि पुनः उत्पादन होता है छोटे-छोटे पौधों का, ठीक है।
पौधों का।
समझ में आया?
हम्म।
Very good.